नमस्कार दोस्तों, Rathi Classes Concepts में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी, ठीक है, और आप <clears throat> तन और मन दोनों से स्वस्थ होंगे। दोस्तों कल हमने Hcf की एक बेसिक क्लास देखी थी, आज हम lcm की एक बेसिक क्लास देखने वाले हैं, ठीक है। अब वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि मैं तभी आपको कुछ समझा पाऊंगा, तभी कुछ बता पाऊंगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप वीडियो लास्ट तक नहीं देखेंगे तो जो मैसेज आपको मैं देना चाहता हूँ वो आप तक नहीं पहुँचेगा, ठीक है। अब आवाज़ में थोड़ी आज प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, अब ध्यान से देखिए एक बार। दोस्तों हमें सबसे पहले हम देखते हैं कि जी lcm, lcm याद करना है हमें, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं, ये क्वेश्चन हमारे सामने है 18, 21, 24 और 27। सबसे पहले हम देखें कि lcm का मतलब क्या होता है। lcm का मतलब होता है दोस्तों लीस्ट कॉमन मल्टीपल। सबसे पहले आप एक चीज़ देखिए, मैं आपको शुरू करने से पहले 2 मिनट की बात है, आप एक बार ये समझ लीजिए। जैसे मैंने कहा जी छः, छः किस किस से कटने वाला है, 3 से, 2 से, 1 से। अब 3, 2 और 1, ये क्या हुए, 3 2 1, इस 6 के क्या हुए, गुणनखंड हो गए, टुकड़े हो गए। लेकिन अगर मैं बात करूं 12 यानी कि 12, 6 इससे कटेगा नहीं, 6 इसको डिवाइड करेगा, यानी कि 12 क्या होगा, 6 का मल्टीपल होगा। बात आगे समझ में, यानी कि गुणज होगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे अब एक चीज़ आपको समझनी है, बात को बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए जैसे मैंने कहा ये 4 है, ये 6 है, ठीक है। एक बहुत ही छोटी सी बात आपको बस मुझे बतानी है, 6 4 का जो lcm होता है वो कितना होता है, 12 होता है। अगर मैं इनके Hcf की बात करूँ तो Hcf कितना होता है, 2 होता है, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए आप लोग, अगर 4 6 का lcm 12 है तो इसका मतलब है कि lcm का मतलब हो गया एक ऐसी छोटी से छोटी संख्या जो दी गई दोनों संख्याओं से कट जाए। और कोई भी संख्या किसी दूसरी संख्या से कब कटेगी, जब वो उसके अंदर मौजूद हो, जब वो उसके अंदर मौजूद हो। जैसे मैंने कहा जी 4 है, 12 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 4 गुणा 3 लिख सकता हूँ। इसका मतलब है कि इस 12 में क्या है, ये 4 अंदर छिपा हुआ है। तो यानी कि ये 12 4 का lcm तभी हो सकता है जब 4 इसके अंदर होगा। 6 का ये lcm तभी हो सकता है जब 6 इसके अंदर होगा, ठीक है दोस्तों। यानी कि अगर मैं कहूँ 4 6 का lcm मेरा 12 है यानी कि 12 है, तो 12 के अंदर 4 भी मिलेगा और 6 भी मिलेगा। अब एक चीज और देखिए, 6 किससे बना है, 3 और 2 से। अब जब 6 इसके अंदर चला गया तो इसका मतलब 3 भी चला गया और इसके अंदर 2 भी चला गया, ठीक है दोस्तों। अब एक चीज अब मैं बताता हूँ, देखिए कल मैंने एक चीज इसमें एक बेसिक प्रॉपर्टी में मैंने एक चीज का जिक्र किया था, आज मैं उसको मिला के थोड़ा बढ़ा के बताता हूँ, ठीक है। एक देसी भाषा में बता रहा हूँ और पूरे चैप्टर में मैं इनका यूज करने वाला हूँ, ठीक है। पहली चीज सुनिए, जो Hcf होता है वो संख्या में मौजूद होता है, जो Hcf होता है वो संख्याओं में मौजूद होना चाहिए, ठीक है। और lcm में संख्याएं और Hcf दोनों होने चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो आप स्टार लगा के इस बात को लिख लीजिएगा, स्टार लगा के लिख लीजिएगा कि संख्याओं में Hcf होता है, संख्याओं में Hcf होता है, Hcf होता है, ठीक है, और L C M में संख्याएं और Hcf और Hcf दोनों होते हैं, दोनों होते हैं। अब देखिए मैंने आपको कोई फार्मूला नहीं बताया, ना मैंने कोई ट्रिक बताई है, बस मैं इन दो चीज़ों पे इस चैप्टर को लेके चलने वाला हूँ, ठीक है। चलिए एक बार आप नोट कर लीजिए इसको। अब बात करते हैं आगे। चलिए अब देखिए दोस्तों, जो हमें 18, 21, 24, 27 का हमें निकालना है L C M. अगर मैं बात करूं 18, 21, 24, 27, देखिए एक तरीका ये होता है कि हम इसके फैक्टर करते जाए, फिर दो से काटे, फिर दो से, फिर तीन से, फिर तीन से, ऐसे करके हम इसको जो फैक्टर है वो निकालते चले जाएं, ठीक है दोस्तों। लेकिन मैं ये मान के चलता हूँ कि ये मेथड आपको आता है, ये आपको नहीं आता है, चौथी पांचवी क्लास के बच्चे को भी आता है, ठीक है। अगर आप एक कॉम्पिटिटर हो, आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो मैं ये मान के चलूंगा एटलीस्ट ये तो आपको आता होगा, बच्चों वाली बातें हैं, ठीक है। लेकिन मैं जो आपको बताऊंगा बात को समझे कि एग्जाम में अगर आप इस तरीके से L C M निकाल रहे हो तो इसका मतलब ये है कि आप सिलेक्शन नहीं लेने वाले हो, ठीक है। अब जो मैं बताऊंगा उसको समझे। इस क्वेश्चन में मैंने आपके ऑप्शन नहीं लिखे हैं ताकि मैं अभी थोड़ा इसको डिटेल में बता सकूं, ठीक है दोस्तों। मैं क्या मान लेता हूं, मैं ये मान लेता हूं कि जो हमारा Hcf है वो कितना है जी, 27 है। मैं Hcf क्या मान लेता हूं अपना 27 मान लेता हूं, ठीक है। अब मैंने कहा था कि L C M में क्या होना चाहिए कि मैं जितनी भी संख्या मेरी होंगी वो L C M में मौजूद होनी चाहिए, ठीक है। अब अगर मैंने L C M 27 मान लिया तो क्या 24 इसके अंदर है? अब देख लेते हैं 24 किससे बने हैं दोस्तों, 8 से और 3 से। मैं देखूं 27 में 3 तो है, 27 में 3 तो है, पर क्या 8 है? 8 नहीं है। तो यहां से जब मैं 8 इसके अंदर लेके जाऊंगा तो मैं कहूंगा जी 8 दूने 16, 8 सत्ते छप्पन, यानी कि कितना हो जाएगा 216। अगर 24 को इसके अंदर लेके आए तो ये कितना हो गया 216 हो गया। अब क्या 21 इसके अंदर है? 21 में मैं क्या देख पा रहा हूं दोस्तों, ये 7 से और 3 से बना है। किससे बना है? 7 और 3 से। मैं देख पा रहा हूं कि 3 तो इसके अंदर आ चुका है लेकिन 7 नहीं आया अभी। तो 7 इसके अंदर अगर मैं लेके जाऊंगा तो मैं कहूंगा जी 7 दूने 14, 7 की 16 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 16 सत्ते 112, तो 1400 और 112 यानी कि 1512। क्लियर है दोस्तों। अब मैं देख रहा हूं क्या 18 हमारा इसके अंदर आ गया, तो ये मैं देख रहा हूं कि जी 18 में एक 2 आता है, एक 9 आता है, 2 यहाँ आ गया और 9 यहाँ आ गया, यानी कि 18 इसके अंदर ऑलरेडी आ चुका है। तो इसका मतलब ये मेरा क्या हो जाएगा, L C M हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं एक बार दोबारा से रिपीट करूंगा, बहुत ध्यान से आप समझिएगा, ठीक है। और इसके लिए मैं एक चीज़ और बता देता हूँ कि मैं इसके लिए पेन नहीं उठाऊंगा। देखिए जैसे मुझे इसका L C M निकालना तो मैं कहूँगा जी 27, मैंने इसका पूरे का L C M कितना मान लिया, 27 मान लिया। मैं कहूँगा कि जी 24 इसके अंदर आ गया, नहीं जी 8 नहीं आया अभी, तो 27 अट्ठे कितना हो जाएगा जी 216, यानी कि 8 आ गया। मैं देखूंगा 21, क्या 21 आ गया? नहीं जी, इक्कीस बना है सात और तीन से, तीन तो आ गया जी क्योंकि तीन तो देखो ट्वेंटी सेवन में भी है, लेकिन सात नहीं आया, सात नहीं आया तो मैं सात को लेके जाऊंगा तो दो सौ सोलह गुना सात, तो दो सौ सोलह गुना सात कितना हो जाएगा, सात दूने चौदह और सोलह सत्ते एक सौ बारह, यानी कि पंद्रह सौ बारह। बस मैं इतना ही लिखूंगा कि पंद्रह सौ बारह। अब अट्ठारह की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर देखिए दो भी आ गया और नौ तो ट्वेंटी सेवन के अंदर शुरुआत में ही था, ठीक है। तो इसका मतलब है कि पंद्रह सौ बारह में मेरा क्या हो जाएगा, L C M हो जाएगा, क्योंकि अट्ठारह तो इसमें पहले से मौजूद हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों मान के चलो कि आप इसको डिटेल में कर रहे हो, तो मैं कहता हूं कि भाई चलो आप थोड़ा प्रयास करें, ठीक है। ये आप वो डिटेल जो जिससे आप कर रहे हो वो एग्जाम में बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगी, ठीक है। अब थोड़ा सा दिमाग को ट्रेंड करेंगे और इस तरीके से करेंगे, ठीक है, अगर आपको डिटेल में भी करना है। अब आगे चलते हैं दोस्तों, अब मैं आपको कुछ और चीज़ें बताने वाला हूँ, बहुत ध्यान से समझिएगा। अब देखिए, जैसे मुझे निकालना है अट्ठारह, अट्ठाईस और अड़तीस का, यहाँ पे मुझे L C M निकालना है, ठीक है। अट्ठारह, अट्ठाईस और अड़तीस यानी कि थर्टी एट, ट्वेंटी एट और एटीन, इसका मुझे L C M निकालना है। तो दोस्तों मैं ये जानता हूँ कि अगर इनका जो भी मेरा L C M आएगा उसके अंदर थर्टी एट भी होगा, उसके अंदर ट्वेंटी एट भी होगा और उसके अंदर एटीन भी जाएगा। और एटीन किससे बना है, नौ और दो से बना है। तो अगर ये नौ और दो से बना है तो उसके साथ में क्या जाएगा, नौ भी जाएगा। तो मैं देख रहा हूँ कि मेरी कौन सी संख्या नौ से कटेगी, मेरी कौन सी संख्या नौ से कटेगी, ठीक है दोस्तों। देखिए मैं कह रहा हूँ भाई आप लोगों से सात और चार हो गया ग्यारह, ग्यारह और नौ बीस, बीस और आठ कितना हो गया जी अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब है कि ये नौ से नहीं कटेगा। अब यहाँ देखिए सात तीन दस, आठ और आठ सोलह, सोलह और दस हो गया छब्बीस, ये भी मेरा नौ से नहीं कटेगा। यहाँ देखिए आठ आठ सोलह और सात चार कितना हो जाएगा जी ग्यारह, सोलह और ग्यारह हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ये मेरा बिल्कुल ये मेरा नौ से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। और ये हो जाएगा आठ तीन चौबीस और पाँच उनतीस, यानी कि ये भी मेरा नौ से नहीं कटेगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखो L C M निकालने के मेरे पास एक तरीका नहीं है, मल्टीपल मेथड है। मैं ये भी देख सकता हूँ कि अगर उसके अंदर अट्ठाईस जा रहा है तो वो सेवन से भी डिवाइड हो जाना चाहिए, ठीक है। उसके अंदर थर्टी एट जा रहा है तो वो अड़तीस किससे बना है, उन्नीस और दो से, तो वो उन्नीस से भी डिवाइड हो जाना चाहिए। बात आ गई समझ में? तो ये मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, लेकिन आप घर पे या फिर जब आप वीडियो देख रहे हो तो पॉज करके वीडियो को आप दूसरे तरीके से भी चेक कर सकते हो कि भाई सात से भी कट जाना चाहिए, वो उन्नीस से भी कट जाना चाहिए। बात आ गई समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब मैं क्या देख पा रहा हूं दोस्तों, यहां देखिए जरा। अब अगर मान के चलिए मुझे पैंतीस का, पैंतालीस का और पचपन का क्या निकालना है, L C M निकालना है। क्या निकालना है जी, L C M निकालना है। L C M का मतलब ये हुआ कि पचपन उसके अंदर जाएगा, पैंतालीस भी उसके अंदर होगा और पैंतीस भी उसके अंदर होगा। बात आ गई समझ में? अब दोस्तों एक चीज देखिए, जैसे मैं आपको एक चीज कह रहा हूँ भाई, ये एक डब्बा है और इसके अंदर आप ये देखिए एक माइक्रोफोन है, ठीक है। अगर मैं इसको इसके अंदर ऐसे डाल देता हूँ, तो जब मैं इसको इसके अंदर भेज रहा हूँ तो इसका मतलब है जो ये माइक्रोफोन है ये भी तो इसके अंदर जाएगा ना, ठीक है। अब माइक्रोफोन इसके अंदर जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि अगर 55 इसके अंदर जाएगा तो 55 किससे बना है, 5 और 11 से, 5 और 11 से, यानी कि 11 भी इसके अंदर जाएगा। अगर मैं कहूँ जी 45 जब अंदर जाएगा तो 45 का मतलब होगा 45 किससे बना है, 9 और 5 से, तो 9 और 5 दोनों इसके अंदर जाएंगे। तो मैं देख रहा हूं कि मेरे L C M में क्या होना चाहिए, अगर 45 है तो 45 के साथ मेरा उसमें 9 भी एग्जिस्ट करेगा, यानी कि 9 भी होना चाहिए वहां पे, ठीक है। मैं देख लेता हूँ जी 9 से कौन कट रहा है, मैं कहूंगा जी 6 3 9 5 4 9, यानी कि पहली संख्या जो मेरी 9 से भाग हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद देखिए 7 3 10 5 4 9, ये तो 9 से नहीं कटेगी। अब मैं देख रहा हूँ भाई 8 3 11 हो जाएगा और 5 4 9 हो जाएगा, ये भी 9 से नहीं कटेगी, ये 9 और 5 4 9 बचा 3, ये भी 9 से नहीं कटेगी, यानी कि ये मेरा आंसर हो गया। अब दोस्तों आपके मन में एक डाउट हो सकता है कि जी कहीं अगर हमारे दो ऑप्शन मैच हो गए जी, अगर दो ऑप्शन मैच हो गए तो हम उसे 11 से चेक कर सकते हैं। देखिए दो ऑप्शन मैच आ गए तो हम 11 देख लेंगे जी 11 किसके अंदर है, ठीक है। अब चलो मान लीजिए कि आपने आपके दिमाग में शॉर्ट नहीं आया, तो मैं कहता हूँ कि भैया वो उस वो जो डिटेल है ना ये वाली, इससे भी मत जाओ भाई एटलीस्ट। अगर मुझे इसको करना भी पड़ेगा, मान के चलो कि मुझे इसको डिटेल में ही करना पड़ गया, ठीक है, तो मैं डिटेल में भी भाई इस तरीके से नहीं जाने वाला, बहुत ध्यान से समझिएगा मैं इस तरीके से क्यों नहीं जाऊंगा, ठीक है। देखिए मैंने मान लिया कि जो 55 है ना, जो 55 है वो मैंने मान लिया इस संख्या का क्या है जी, L C M है, मैंने ये मान लिया, क्योंकि देखो अब मैं अपने दिमाग को ऐसे ट्रेंड करके एग्जाम में जा रहा हूँ कि भाई मेरा डायरेक्ट हुआ, डायरेक्ट दिमाग में आ गया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो मैं डिटेल में भी इस तरीके से नहीं आने वाला, ठीक है। ध्यान से देखिए, मैंने मान लिया कि L C M कितना है जी, 55 है। अब मैं देख रहा हूँ 45, 45 किससे बना है, 9 और 5 से, 5 तो इसके अंदर आ चुका है लेकिन 9 इसके अंदर नहीं आया, तो मैं कहूंगा जी 9 पंजे 45, 9 पंजे 45, यानी कि कितना हो गया 495 हो गया। अब क्या 35 इसके अंदर आ गया जी, 35 नहीं, 35 किससे बना है, 7 और 5 से बना है, 5 तो इसके अंदर है लेकिन 7 नहीं है। अब देखो जब मैं इसकी 7 से मल्टीप्लाई करूं, मल्टीप्लाई करूंगा तो मैं 495 की 7 से नहीं करूंगा, मैं 500 की करूंगा, क्योंकि 500 इसके बहुत करीब है। तो मैं देखूंगा 7 पंजे 3500, 7 पंजे 3500, और ये कितना कम है 500 से, 5 कम है, तो 7 पंजे 35, यानी कि मैं 3500 में से 35 घटा दूंगा तो कितना आ जाएगा, 3465 मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यानी कि मैं अगर डिटेल में भी जाऊंगा तो मैं बहुत ज्यादा लिखने वाला नहीं हूं, ठीक है। अब आगे देखिए जरा नेक्स्ट क्वेश्चन, 12, 15, 18 और 27, इसका हमें क्या बताना है जी, L C M बताना है। तो मुझे दिखाई दे रहा है 27 में आ रहा है 9, तो 9 किसमें, इसमें नहीं, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं, ये मेरा आंसर हो गया दोस्तों, ठीक है। एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूं।
देखिए मैंने कहा जी मुझे 27 में क्या दिखाई दे रहा है जी, 27 में मुझे 9 दिखाई दे रहा है, ठीक है। 4 4 8, इसमें 9 नहीं है, ये 9 से कट जाएगा। देखो नौ छः के चौवन होता है, ये मेरा आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये भी 9 से नहीं कटेगा और ये भी 9 से नहीं कटेगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन देखिए दोस्तों, 16, 18, 20 और 25, इसका मुझे बताना है जी L C M क्या होगा। सबसे पहले मैंने देखा 18, 18 में क्या आता, सबसे पहले मैंने देखा जी 18, 18 में क्या आता है जी, 9 आता है। अब 9 किसमें है जी, 9 एक तो इसमें है, इसमें तो 9 नहीं है, एक इसमें है और इसमें भी 9 नहीं है। मेरा ये 9 से कट जाएगा, ये भी 9 से कट जाएगा, लेकिन ना तो ये कटेगा ना ये कटेगा 9 से। बात आ रही है समझ में आप लोगों को? अब बात ये आती है कि अगर मान के चलो मैंने कहा जी, अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि जी कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि दो ऑप्शन मैच हो, दो को छोड़ो आप तीन मैच हो जाए, चार मैच हो जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब आप एक चीज देखिए, अब अगर मान के चलो कि मैं इसे शुरुआत में 20 से देखता तो देखो सारे मैच हो रहे थे मेरे, चारों के चारों ऑप्शन मैच हो रहे थे, ठीक है। लेकिन मेरी प्रायोरिटी होती है देखिए 10 और 5 से मैं पहले चेक करता हूँ, उसके बाद 9 से 3 से करता हूँ, उसके बाद मैं 7, 11 और 13 से चेक करता हूँ दोस्तों, ठीक है। क्योंकि ये एक प्रेफरेंस का मेरा सीक्वेंस है कि मैं किस किस डिजिट से अपनी डिविजिबिलिटी को चेक करूंगा, ठीक है। बाकी आप अपने हिसाब से अपनी डिविजिबिलिटी सेट कर सकते हो, ठीक है। अब मैं यहाँ देख पा रहा हूँ कि भाई 9 से तो मेरे दो ऑप्शन आ गए, एक एक आ गया और एक आ गया सी, ठीक है। आज आवाज में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि तबीयत मैंने पहले भी जैसे बताया था आपको थोड़ी ठीक नहीं है। अब ध्यान से देखिए, अब इन दो ऑप्शन में अब ये 18 से का मतलब है कि भाई 9 से कट रही है और दो तो इनके अंदर पहले से 18 से तो कट गई, क्या ये 16 से भी कट रही है? अब मैं देख लेता हूँ एक बार, देखिए जी 1800 क्या मेरा 1600 से कट रहा है, 16 से कट रहा है सॉरी, तो मैं देखूंगा 16 एकम 16 बच कितना गया जी, 2 बच गया, 16 एकम 16 ना जी ये 16 से नहीं कट रहा है, तो इसका मतलब है कि ये मेरा आंसर हो गया, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं, आगे देखिए मुझे 18 का, 21 का और 24 का, 18, 21 और 24, इसका मुझे L C M बताना है जी। क्या बताना है? L C M। मैं फिर से एक चीज देख पा रहा हूं कि जी इसमें 18 है, 18 का मतलब है कि जी वो 9 से मेरा डिवाइड हो जाना चाहिए। अब 9 से कौन डिवाइड है देखते हैं जी, 6 4 10 4 14 ये तो नहीं है, 5 4 9 ये 9 से कट जाएगा जी। अब ये 5 3 8 ये भी 9 से नहीं कटेगा और ये भी 9 से नहीं कटेगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बार वीडियो पॉज करके आप पहले क्वेश्चन को आप भी एक बार प्रयास करें लगाने का, ठीक है। देखिए फिर से देखिए आप लोग, इसमें फिर से मुझे 18 दिखाई दिया और 18 का मतलब है 9 दिखाई दिया मुझे, ठीक है। 9 से कौन कटेगा जी, ये तो नहीं कटेगा, ये कट जाएगा।
ये भी नहीं कटेगा, ये भी नहीं कटेगा, ये आंसर हो गया, ठीक है। अब देखिए आप कंपटीशन में जा रहे हो दोस्तों, ठीक है, आप अपने माइंड को, अपने ब्रेन को बढ़िया तरीके से ट्रेनिंग दे के जाओ, ठीक है। अदरवाइज आप देखिए कि इसका अगर आप L C M निकालने बैठोगे तो मजाल कोई इस तरीके इतनी जल्दी आपका आंसर आ जाए, ठीक है। अब देखिए जरा एक बार आगे देखिए, और ये मैं कोई आपको ट्रिक नहीं बता रहा हूँ दोस्तों, ये तो कॉन्सेप्ट है तो वैदिक एरा से है, ठीक है। ये तो आपके जो कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ, जो नंबर्स की मैं तो आपको सिर्फ विशेषताएं बता रहा हूँ कि जी आप नंबर्स का ना बिहेव देखो भाई, पाँच कैसे काम करता है, नौ कैसे काम करता है, जीरो की क्या विशेषताएं होती है, ठीक है। क्योंकि हमारा पूरा गणित कैसे बना है, जीरो से लेके नौ अंकों तक, इसी तरीके से हमारा गणित तैयार हुआ है। क्योंकि आप कोई भी सवाल उठाओगे तो अंक तो यही होंगे ना, जीरो से लेके नौ तक, ठीक है। तो अगर आपने जीरो से लेकर नौ तक इनका बिहेव पहचान लिया कि जी ये कैसे कैसे काम कर रहे हैं, ठीक है, तो मैं कहता हूँ आपकी चालीस पचास परसेंट प्रॉब्लम तो ऐसी सोल्व हो जाएगी कैलकुलेशन की। अब ध्यान से देखिए, मुझे नजर आ रहा है यहाँ पे फिफ्टीन है, यहाँ पे ट्वेंटी है और यहाँ पे थर्टी फाइव है, ठीक है। मुझे ये नजर आ रहा है कि थर्टी फाइव किससे बना है, सात और पाँच से बना है दोस्तों, ठीक है, सात और पाँच से बना है। एक तो मैं ये कहूंगा कि मेरे, मेरा जो L C M आएगा, मेरा जो L C M आएगा उसके अंदर सात भी होना चाहिए, पाँच भी होना चाहिए, पाँच इसमें नहीं, पाँच इसमें भी नहीं है, ठीक है। अब अगर आप आगे देखें तो दो ऑप्शन मेरे अभी भी बचे हुए हैं, क्योंकि इसमें भी पाँच है और इसमें भी पाँच है, लेकिन पाँच तो है, सात भी तो होना चाहिए। सात किसमें जी, इसमें तो नहीं है, ये मेरा आंसर हो गया। बात समझ पा रहे हो आप लोग? देखिए अच्छे L C M में तो मैं आपसे ये कहूँगा कि मैं नाइन्टी परसेंट क्वेश्चनों में मैं पेन का यूज करता ही नहीं हूँ, मैक्सिमम क्वेश्चनों में पेन का यूज नहीं करता हूँ, ठीक है। अब बस आपको सवाल देखना है और आंसर मार्क कर देना है, ठीक है। चलिए एक बार आगे देखिए, <coughs> ध्यान से देखिएगा। देखिए अगर आपको ऐसा लगे कि कोई ऐसी संख्या है जैसे पच्चीस है, पच्चीस तो ऑलरेडी सेवेंटी फाइव के अंदर आ चुकी है, पच्चीस तो ऑलरेडी सेवेंटी फाइव के अंदर है, तो इसकी तो कहानी खत्म हो गई। बात समझ पा रहे हो? अब पचास में मुझे क्या नजर आ रहा है, एक पच्चीस और एक नजर आ रहा है दो। अब ये पच्चीस तो इसके अंदर है, मैं दोबारा से बताता हूं एक बार, बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है। मैं देख पा रहा हूं कि पच्चीस तो पहले से पचहत्तर के अंदर है, तो इसकी कहानी आप खत्म ही कर दो। अब पचास किस किस से बना है, पचास बना है पच्चीस से और दो से। पचास किससे बना है, पच्चीस से और दो से। अब देखो पच्चीस तो इसके अंदर है लेकिन दो नहीं है, दो नहीं है तो अगर मैं सेवेंटी फाइव में दो लेके आ जाऊं तो पचहत्तर दूनी कितना हो गया, डेढ़ सौ। ये तो मेरा डायरेक्ट ऐसे ही आंसर आ रहा है, ठीक है। इसमें तो मुझे ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता है ही नहीं। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है ये, ठीक है, बारह चौदह इक्कीस तैंतीस और चौवन, ठीक है। अब मैं ये देख पा रहा हूं कि जी चौवन में ना देखिए नौ का प्रयोग हो रहा है। किसका प्रयोग हो रहा है दोस्तों, नौ का प्रयोग है चौवन में, ठीक है। अगर चौवन में नौ का प्रयोग है, ठीक है, तो बस मैं इतनी सी कहानी देखूंगा कि जी नौ किसमें है, आठ एक नौ छह तीन नौ। हाँ जी पहले वाले में नौ मौजूद है, क्या दूसरे वाले में भी है, आठ दो दस चार तीन सात, नहीं जी इसमें नहीं है।
तीन दो पाँच, नहीं जी इसमें भी नहीं है। और यहाँ देखिए छः तीन नौ सात एक आठ, इसमें भी नहीं है, यानी कि ए मेरा आंसर हो जाए। यानी कि आप सेकंडों में अपने आंसर मार्क कर सकते हो अगर आप थोड़े से कंसेप्चुअल, थोड़ा सा अपनी जो तैयारी है उसको कंसेप्चुअल ढंग से करें, ठीक है। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को क्लास बढ़िया से समझ आई होगी, ठीक है। बात आप मिलेंगे अगली क्लास में। Thank you.